अध्यापूर्थी विभाग में राशन की डिलरों पर बायोमेट्रिक मशीन सरकार के द्वारा लगाई गई है जिससे कि बायोमेट्रिक पर उठा लगाने के बाद ही जनता को राशन दिया जा रहा है लेकिन अब राशन डिलर बायोमेट्रिक मशीन का विरोध करने लगे हैं राशन डीलरों का कहना है कि उनके यहां पर नेटवर्क नहीं आता है इसलिए उन्हें राशन वित्रत करने में काफी समस्या आती है अब इस मामले को लेकर विभागी मंतुरी रेखा आरे ने कहा है कि बायोमेट्रिक मशीन अपने आप में जीरो टॉलरेंस और जीरो बेस्ट उस पर भी हम का आगे काम करेंगे और रही बात रिचार्च की तो रिचार्च का पैसा राशन डीलर को मिलता है लेकिन उसमें थोड़ी समस्या आई है कि वह पैसा समय पर नहीं मिल पाता है उसको लेकर भारत सरकार केंदरी मंतरी से भी वारता है जारी है पाइमेट्रिक विवस्ता के तहट में यह फाइदा होता है कि जितना राशन उसको अलाउट होता है उसके थम के साथ में अलाउट होता है जो कि मैं समझते हूं उसके एक अपनी अपनी युनिक आईरीड होती है इस विवस्ता में कई अपनी जनपद जो है उन्होंने अच्छी परफरमस का रिक्की है लगबासी प्रतिशत तक में भी पिचतर प्रतिशत तक में भी पूर्ण हुआ है पाड़ी जनपदों में अपी संकूनता नहीं आपाई है उस और हम लोग बढ़ेंगे रही बात की उस मंत्री मंत्री जी से भी वारता उस तरह में जारी है